हेलो साथियों, नमस्कार, गुड इवनिंग। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल CCC WiFi Study पर। आइए स्टार्ट करते हैं आज के इस क्लास को। जो भी साथी क्लास में आ चुके हैं आप सभी को गुड इवनिंग। एक बार आप सभी क्लास को शेयर कर दें ताकि और भी बच्चे और भी साथी इस क्लास को ज्वाइन कर पाएँ, ठीक है। तो आज की इस क्लास में भी काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्नों को शामिल किया है। ये सभी प्रश्न आपके होने वाले ट्रिपल सी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे। सो आप सभी इस क्लास को लास्ट तक अवश्य देखें। और आज थोड़ा सा क्लास हमने पहले स्टार्ट कर दी है किसी आ, काम की वजह से, तो आज थोड़ा पाँच या पाँच मिनट पहले क्लास आपकी स्टार्ट हो गई है, कोई नहीं, तो फटाफट से जुड़ जाइएगा, ठीक है। और आज क्लास नंबर ये ट्वेंटी होगा। इससे पहले हम लोग उन्नीस क्लास आप सभी को इस पूरी सीरीज में करा चुके हैं, तो आज का क्लास नंबर ट्वेंटी है। और जो हमने आपको ट्रिपल सी अप्रैल का बैच दिया है जिसका नाम है फतेह बैच फोर पॉइंट ज़ीरो, इस बैच में जो ऑफर हमने दिया है वो टॉप फिफ्टी बच्चों के लिए एक ऑफर आया है जिसमें टू डबल नाइन में ही आप ले सकते हैं। तो ये टू डबल नाइन का जो ऑफर है टॉप फिफ्टी बच्चों के लिए रहेगा, ठीक है। तो फटाफट से आप समय रहते इस ऑफर का लाभ उठा सकते हैं और अप्रैल बैच को आप मात्र टू डबल नाइन में ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। ऑफर बहुत जल्द एक्सपायर होने वाला है, सो समय रहते ही आपको इसमें आ जाना है। लाइव क्लास आपके शाम को सात पी एम पर, सेवन पी एम पर होती है, सात बजे होती है। एक कम्बो बैच आपके ओ लेवल के लिए निकला है जो जुलाई दो हज़ार चौबीस में एग्जाम होगा। इसमें आप एम वन और एम टू दोनों को आ, हमने एक कम्बो बैच बना दिया है और दोनों बैच मात्र फाइव डबल नाइन में आप ले सकते हैं, ठीक है। ये ऑफर आपका फिफ्टींथ ऑफ फरवरी तक रहेगा, यानी पंद्रह फेब तक ये ऑफर रहेगा। दोनों बैच मात्र आपको फाइव नाइन नाइन में मिल जाएंगे, ठीक है। उसके बाद फिर ये ऑफर आपका एक्सपायर हो जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास को। आज का सबसे पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, जल्दी से कमेंट बॉक्स में आपको आंसर लिखना है। फटाफट से आंसर लिखो कमेंट बॉक्स में। पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर लगा हुआ है, क्या पूछा है यहाँ पे देखो, यहाँ पर आपसे क्या पूछा गया है। इसमें आपसे कहा गया है कि सी विजिल ऐप किससे संबंधित है। सी विजिल ऐप किससे संबंधित है? सी विजिल ऐप किससे संबंधित है बताओ। निर्वाचन, पर्यटन, पर्यटन यहाँ दो बार हो गया, सॉरी, निर्वाचन, पर्यटन, यहाँ पर कर देते हैं रोजगार। तो सी विजिल ऐप किससे संबंधित है? याद रखना है निर्वाचन से संबंधित है। किससे संबंधित है? चुनाव से संबंधित है, निर्वाचन से संबंधित है, राइट। तो ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट हो जाएगा? ऑप्शन हमारा पहला हो जाएगा, सी विजिल ऐप निर्वाचन से संबंधित है, चुनाव से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर सेकंड कहता है कैल्क में करंट सेल एड्रेस कहां पर दिखाई देता है? लिब्रे ऑफिस कैल्क में जो करंट सेल एड्रेस होता है वो कहां पर दिखाई देता है?
करंट सेल एड्रेस मतलब आपने जिस सेल पर आप हैं, जिस वाले सेल पर आप हैं, तो इस सेल का, जैसे मान लिया इस सेल हमारा यहाँ कॉलम बी है रो टू, तो इस सेल का एड्रेस क्या बनेगा, बी टू बनेगा। तो ये जो we to cell का एड्रेस होगा ये कहाँ पर दिखेगा? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी। ये आपको कहाँ दिखेगा? ये आपको नेम बॉक्स में दिखेगा, ठीक है। और जो सेल का एड्रेस होता है वो नेम बॉक्स में दिखता है। जो सेल के अंदर आपने फार्मूला डाला हुआ है, जो यहाँ पे कोई फार्मूला आपने डाला हुआ है या कोई कंटेंट आपने यहाँ लिखा है, वो हमेशा कहाँ दिखेगा? वो दिखेगा फार्मूला बार में, वो दिखेगा फार्मूला बार में, ठीक है। अगला सवाल है, इंप्रेस से पूछा है, डुप्लीकेट ऑब्जेक्ट के लिए शॉर्टकट के बताओ। किसी ऑब्जेक्ट को डुप्लीकेट करना है तो आप कैसे कर सकते हैं? किसी ऑब्जेक्ट को डुप्लीकेट कैसे किया जा सकता है? आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में लिखना है। सही जवाब क्या हो जाएगा? तो अगर हमें आ, किसी भी ऑब्जेक्ट को, चाहे हमने कोई इमेज डाला हो, कोई शेप हमने बना दिया हो, हमें उसको अगर डुप्लीकेट करवाना है तो शिफ्ट के साथ में हम क्या कर सकते हैं, F3 press कर सकते हैं, ठीक है। शिफ्ट के साथ में F3 दबा सकते हैं। अगर आप लोगों ने अभी तक क्लास को शेयर नहीं किया है तो सभी मिलकर के क्लास को एक बार शेयर करेंगे ताकि और भी बच्चे और भी साथी इस क्लास को ज्वाइन कर पाएँ। तो सबको शेयर कर देना है। अगला सवाल देखो, एनपीसीआई किसके द्वारा कंट्रोल किया जाता है? एनपीसीआई को कौन कंट्रोल करता है? एनपीसीआई कहें तो National Payments Corporation of India, full form क्या होता है? National Payments Corporation of India होता है। किसके द्वारा इसको जो है मैनेज किया जाता है, कंट्रोल किया जाता है? बताइए। एनपीसीआई को कौन मैनेज करता है, कौन कंट्रोल करता है? तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा आरबीआई। देखिए एनपीसीआई को 2008 में शुरू किया गया, यानी 2008 में इसको लॉन्च किया गया एनपीसीआई को, ठीक है। और इसको आ, मैनेज कौन करता है? इसको मैनेज करता है RBI, Reserve Bank of India के द्वारा इसको मैनेज किया जाता है। आ, यहाँ पे, ठीक है, चलो लॉन्च लिखना था इसलिए मैंने ये बना दिया, कोई बात नहीं। वेब सर्च इंजन कई वेब पेजों के बारे में जानकारी द्वारा, जानकारी डैश द्वारा संग्रहित करते हैं। जो आपके वेब सर्च इंजन होते हैं, जैसे गूगल हो सकता है, जैसे याहू हो सकता है, इनके पास जानकारियां कहाँ से आती हैं? ठीक है, जो वेब सर्च इंजन होते हैं इनके पास जानकारियां कहाँ से आती हैं? तो ये जानकारियां किसके द्वारा इकट्ठा करते हैं? ये जानकारियां वेब क्रॉलर के द्वारा इकट्ठा करते हैं। जो वेब क्रॉलर होते हैं, ठीक है, ये क्या करते हैं, जो भी जानकारियां होती हैं उनको अपने सर्वर पर भेजते हैं और आपका जो सर्च इंजन होता है जैसे गूगल या अन्य, वो क्रॉलर की मदद से ही जानकारी इकट्ठा करते हैं और फिर जो भी सर्च किया जाता है वो कंटेंट हमें दिखाया जाता है। पासवर्ड और ओटीपी दूसरों को शेयर करना प्राइवेसी को मजबूत करना होता है। आप अपना पासवर्ड या ओटीपी दूसरों को भेजते हैं, इससे आपकी प्राइवेसी मजबूत होती है, है ना। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, आपको जल्दी से जवाब करना है। ट्रू फॉल्स में क्या होगा आपका करेक्ट आंसर, सही जवाब क्या हो जाएगा जल्दी से बताएं।
कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा? फटाफट से आपको आंसर देना है। तो यहाँ पर आपका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन बी, क्योंकि ये हो जाएगा फॉल्स, फॉल्स हो जाएगा, गलत है। स्विफ्ट की फुल फॉर्म क्या होती है? स्विफ्ट एक कोड होता है। अगर हमें मान लिया आ, पैसा विदेश में भेजना है या दूसरे देश से पैसा हमें अपनी कंट्री में मंगाना है तो इसके लिए फिर स्विफ्ट कोड की आवश्यकता होती है। संध्या गुरुजी इतनी जल्दी कैसे पढ़ाने लगे, आज कुछ समझ नहीं आया। हाँ बेटा, थोड़ा सा जल्दी क्लास स्टार्ट होगी, कोई बात नहीं, दोबारा देख लेना। थोड़ा सा हमें अचानक से क्लास को स्टार्ट करना पड़ा क्योंकि कुछ समय के बाद मुझे ना किसी विशेष काम से कुछ जाना था, इस वजह से मैंने क्लास को अभी शुरू कर दिया जल्दी और मैंने सोचा थोड़ा फटाफट से जल्दी पढ़ा के हम क्लास आपकी करा देते हैं, ठीक है। तो पाँच छः सात मिनट जो है क्लास पहले स्टार्ट हो गई है, कोई बात नहीं, आप अगेन इसको देख सकते हैं। यहाँ पर अगर हम इस प्रश्न की बात करें तो स्विफ्ट की फुल फॉर्म क्या होती है? ऑप्शन पहला हो जाएगा society for world wide interbank financial telecommunication. Okay, option हमारा पहला हो जाएगा। अगला सवाल है आईएफएससी कोड में बैंक के नाम के लिए कितने डिजिट होते हैं? आईएफएससी कोड में बैंक के नाम के लिए कितने डिजिट होते हैं? बोलो भाई सचिन यादव, आपका नाम बोल दिया है। देखो बेटा, यहाँ पर ना इस प्रश्न की बात अगर हम करें तो जो आईएफएससी कोड होता है, इस आईएफएससी कोड में बैंक के नाम के लिए कितने लेटर होते हैं? चार होते हैं। शुरुआत के जो चार डिजिट होते हैं वो हमेशा बैंक नेम को ही रिप्रेजेंट करते हैं कि कौन सा बैंक है। तो बैंक नेम के लिए चार होते हैं। पांचवा डिजिट क्या होता है? जीरो होता है। और लास्ट के छह डिजिट जो आपके होते हैं वो ब्रांच का कोड होता है। लास्ट के छह डिजिट आपके क्या होते हैं? ब्रांच का कोड होता है। अगला सवाल है, पोकेमॉन गेम किस प्रकार का गेम है? क्या ये वर्चुअल गेम है, स्टैंडर्ड या फिर रेसिंग या इसमें से कोई नहीं? तो पोकेमॉन किस प्रकार का गेम है, आपको जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर देना है। तो यहाँ पर इस प्रश्न का जो राइट आंसर बनेगा वो क्या बनेगा? वर्चुअल गेम है, एक प्रकार का वर्चुअल गेम है। अगर आ जाता है एआर गेम यानी ऑगमेंटेड रियलिटी तो इसे भी कर सकते हैं, बट अगर वर्चुअल दिया है तो वर्चुअल करना है। फिलहाल यदि एक सेल में A1 से A3 तक क्रमशः वन टू थ्री दिया गया है तो काउंट A1 colon A3 का क्या होगा मान, क्या होगा रिजल्ट, बताओ। आंसर दो फटाफट से कमेंट बॉक्स में, सही जवाब यहाँ पे क्या हो जाएगा इसे बताओ।
शेयर नहीं किया तो आपको शेयर कर देना है, क्लास को लाइक नहीं किया तो आपको लाइक कर देना है, ठीक है। यहाँ पे देखो काउंट फंक्शन है और काउंट क्या करेगा, जो काउंट कर लेगा, जितना भी सेल में डेटा लिखा हुआ है काउंट कर लेगा, तो तीन यहाँ पे थ्री आ जाएगा। काउंट फंक्शन हमेशा नंबर को काउंट करेगा, इस बात को ध्यान रखना है। यहाँ पे वन टू थ्री क्रमशः नंबर ही टाइप किए गए हैं। अगर मान लिया यहाँ पे ए कमा वन कमा टू करते तो काउंट में यहाँ पे आंसर दो आता, क्योंकि ए अल्फ़ाबेट को काउंट नहीं करेगा, वन टू को ही काउंट करता है। वेब पेज में इमेज को कैसे लिखते हैं, वेब पेज में इमेज को कैसे लिखा जाता है, कोई इमेज है आप उसे कैसे लिखते हैं, तो आप जो वेब पेज में इमेज को हम लोग आईएमजी लिखते हैं, आईएमजी टैग होता है, है ना, इमेज के लिए तो आईएमजी लिखा जाता है, ठीक है। जब आप एचटीएमएल सीखेंगे तो एचटीएमएल में जब आप कोड करते हैं तो वहाँ पर आपको आईएमजी का ही टैग जो है वो लगाना होता है, ठीक है। आईएमजी का ही टैग आपको क्या करना होता है, लगाना होता है। फिलहाल जॉयस्टिक निम्न में से किसका उदाहरण है, जॉयस्टिक किसका एग्जाम्पल है, इनपुट डिवाइस का, बहुत सिंपल, ऑप्शन पहला हो जाएगा इनपुट डिवाइस का एग्जाम्पल। और साथ साथ में इनपुट की क्या है, पॉइंटिंग भी है। तो ऐसा डिवाइस ऐसा डिवाइस जो पॉइंट आउट भी करे किसी भी ऑब्जेक्ट को, तो वो इनपुट के साथ साथ में पॉइंटिंग भी हो जाता है। जैसे पॉइंटिंग में अगर आप देखेंगे तो माउस हो जाएगा, पॉइंटिंग में अगर आप देखेंगे तो आपका क्या हो जाएगा, जॉयस्टिक हो जाएगा, आपका टच स्क्रीन हो जाएगा, है ना, आपका टच, आपका जो पेन हो जाएगा, लाइट पेन हो जाएगा। तो ये सब आपके पॉइंटिंग में आ जाएंगे। अगर हम कीबोर्ड की बात करें तो कीबोर्ड आपका इनपुट तो है लेकिन पॉइंटिंग नहीं है, बट यहाँ पे आपका जो जॉयस्टिक है यह एक इनपुट भी है और पॉइंटिंग भी है। अगला सवाल है fourth time W W W W दिया है, इसका पूरा नाम आपको बताना है। तो एक तो होता है वर्ल्ड वाइड वेब और यहाँ पे जो लास्ट डब्ल्यू है इसका मतलब हो जाता है बॉर्म, तो वर्ल्ड वाइड वेब बॉर्म आप कह सकते हैं। तो ऑप्शन यहाँ पे हमारा क्या होगा, पहला करेक्ट हो जाएगा। ठाकुर राज सिंह करे सर मैंने यूपीपीसीएल टीजी टू का बैच लिया हुआ है, उसमें कंप्यूटर भी आता है। हाँ बिल्कुल, देखो यूपीपीसीएल टीजी टू में तो कंप्यूटर भी आता है ना, टीजी टू में क्या होता है, कंप्यूटर भी आता है। तो आपने अगर जो बैच लिया हुआ है और जब आप पेड कोर्स किसी का लेते हैं तो वहाँ पे दिया होगा उन्होंने कुछ ना कुछ बताया होगा आपको कि उसमें कंप्यूटर पढ़ाएंगे नहीं पढ़ाएंगे। अगर नहीं पढ़ाएंगे तो अलग से लेना पड़ेगा, यानी कंप्यूटर का पार्ट तो पढ़ना ही पड़ेगा। तो आपने जो बैच लिया हुआ है वहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ पे क्या हो जाएगा, पहला ऑप्शन आपका करेक्ट हो गया है। अगला सवाल है क्यूआर कोड में कुल कितने करेक्टर हो सकते हैं, क्यूआर कोड में कितने करेक्टर हो सकते हैं। अब देखो क्यूआर को हम लोग कहते हैं क्विक रिस्पॉन्स कोड, और इस क्विक रिस्पॉन्स कोड में सात हज़ार नवासी करेक्टर हो सकते हैं, सात हज़ार नवासी करेक्टर इसमें आ सकते हैं। आरबीआई की स्थापना कब हुई थी, आरबीआई यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, तो आरबीआई की स्थापना कब हुई थी जल्दी से बताइएगा।
क्या होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर? आरबीआई की स्थापना कब हुई थी? 1935, 1935 में। कब हुई थी? 1935, है ना, 1 अप्रैल 1935, 1 अप्रैल 1935 में आरबीआई की स्थापना हुई थी, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना हुई थी। ठीक है, तो याद रखना है, इंपॉर्टेंट सवाल है। आ, अगला क्वेश्चन है, डब्ल्यू ए पी का फुल फॉर्म क्या होता है? डब्ल्यू ए पी वैप का फुल फॉर्म बताइए, एक प्रोटोकॉल है, जल्दी से बताओ। Wireless application protocol, option B यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। डी रैम एक प्रकार का रिफ्रेशिंग मेमोरी होता है। अगर हम रैम की बात करें तो आपको पता है मुख्यतः दो प्रकार की रैम होता है, एक आपका एस रैम होता है, दूसरा आपका डी रैम होता है। हाँ, तो यहाँ पर अगर हम देखें, ठाकुर राज सिंह, मैंने बता दिया आपका सवाल का आंसर दे दिया, शायद आपने ध्यान नहीं दिया है। मैंने आपको बोला है आपने जो E P P C L T G two का बैच लिया हुआ है वहाँ पे उन्होंने समझाया होगा, है ना, जहाँ से भी बैच लिया है आपने उसमें उन्होंने बताया होगा कि हम क्या-क्या पढ़ाएंगे। अगर वहाँ कंप्यूटर का टॉपिक नहीं है तो अलग से पढ़ना पड़ेगा, अदरवाइज वहाँ पे जो होगा अगर कंप्यूटर का पार्ट वो आपको पढ़ाएंगे तो फिर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, है ना। तो ये हम नहीं बता सकते, ये तो आपने जहाँ बैच लिया है वही बता सकते हैं। डी रैम क्या है? एक रिफ्रेशिंग मेमोरी होती है, यस, बट अगर यस रैम की बात करें तो ये स्टैटिक होता है, इसको रिफ्रेश करना नहीं पड़ता है, बट डी रैम डायनेमिक होता है, रिफ्रेश करने की आवश्यकता होती है। अच्छा, अगला सवाल है, चेक की वैधता अवधि कितनी होती है? मतलब चेक जो है आपने जारी कर दी और आज चेक आपने जारी कर दिया तो वो कब तक वैलिड रहेगा? मतलब आज आपने चेक को काट दिया, चेक को जारी कर दिया, वो कब तक वैलिड रहेगा? तो चेक जो है आपका वो तीन माह तक रहेगा, ठीक है ना। ध्यान रखना है, जो चेक जारी तिथि होती है, जिस दिन आपने चेक को जारी किया है, इश्यू किया है, उससे तीन माह तक, थ्री मंथ तक वो क्या होगा, चेक आपका वैलिड रहेगा। अगला सवाल है, निम्न में से कौन सा एक इंपैक्ट प्रिंटर का उदाहरण है? कौन सा एक इंपैक्ट प्रिंटर का एग्जाम्पल है? बोलो। हाँ, अप्रैल वाले भी देख सकते हैं इस क्लास को, जिनका अप्रैल में एग्जाम है वो भी देख सकते हैं। सर पुलिस के लिए पढ़ सकते हैं, सर पुलिस के लिए पढ़, हाँ बिल्कुल श्योर पढ़ सकते हैं। अगर आपका जहाँ पर भी देखो बहुत सारे आ, ऐसे एग्जाम हैं जहाँ पर ना कंप्यूटर आता है तो उसके लिए आप पढ़ सकते हैं, इस क्लास को फॉलो कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बट अगर आपका कोई ऐसा एग्जाम है जहाँ पर कोई विशेष सिलेबस है तो आप हमें कंप्यूटर का सिलेबस भी भेज सकते हैं हमारे WhatsApp नंबर पर। हम प्रयास करेंगे कि उसके लिए भी कोई क्लास आ, कराई जाए, तो उसके लिए आप हमें सिलेबस भेज सकते हैं, बता सकते हैं कि सर मुझे ये टॉपिक पढ़ने हैं। बाकी इस क्लास को भी देख सकते हैं। कौन सा एक इम्पैक्ट प्रिंटर का एग्जाम्पल है? इम्पैक्ट और नॉन इम्पैक्ट दो प्रकार के प्रिंटर होते हैं। इम्पैक्ट एक यहाँ पे ना जो पुराने समय का प्रिंटर है, जैसे डॉट मैट्रिक, ये एक इम्पैक्ट प्रिंटर की श्रेणी में आ जाता है।
लिब्रे ऑफिस कैल्क में राउंड यहाँ दिया है तेरह तिरसठ point four five comma minus two, तो इस माइनस टू मतलब हमें इसका मान ज्ञात करना है, तो जब माइनस टू दिया होता है तो इस डेसिमल के बाद वाली वैल्यू पे कोई काम नहीं करते हैं, इस डेसिमल से पहले वाली वैल्यू को राउंड ऑफ करते हैं। तो हमें दो स्थान राउंड ऑफ करने हैं, तीन को हटाएंगे जीरो, सिक्स को हटाएंगे जीरो, फाइव से बड़ा है सिक्स तो प्लस वन हम तीन में कर देंगे, तो यहाँ चार, यहाँ वन, चौदह सौ हमारा आंसर आ जाएगा। डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगर ये समझ नहीं आया है तो इसके लिए हमने अलग से क्लास कराई है जहाँ पे हमने सारे फार्मूले समझाए हैं, वो आप देख लीजिएगा, या फिर टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर हम लिंक शेयर कर देंगे और आप वहाँ से देख सकते हैं। टाइप किए गए टेक्स्ट को, टेक्स्ट की मदद से आप नेट पर जब बात करते हैं तो इसको क्या कहते हैं? जब आप टाइप कर करके इंटरनेट पर बातचीत करते हैं तो इसको क्या कहा जाता है, जल्दी से बताओ। जो बच्चे जिनका क्लास छूट छूट गया है ना, दोबारा से देख लीजिएगा, आप इसको दोबारा देख लेना, क्योंकि पाँच सात मिनट पहले क्लास स्टार्ट कर दी थी आज हमने, तो अगेन आप इसको देख सकते हैं जिनका भी छूटा हुआ है। यहाँ पर चैटिंग बोलेंगे, ऑप्शन सी हो जाएगा। क्या बोलते हैं? चैटिंग। भारतीय रुपए का चिन्ह जिसे मान्यता मिली, देखिए भारतीय रुपए का चिन्ह जो आप इस प्रकार से देखते हैं, इसको कब मान्यता मिली है ये आपको बताना है। इसको मान्यता कब मिली है? 2010 में। मोबाइल सोशल नेटवर्क कौन सा है? निम्न में से कौन सा एक मोबाइल सोशल नेटवर्क है? फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर। तो क्या करना है? ऑल ऑफ these करना है, क्योंकि ये सभी क्या है? मोबाइल सोशल नेटवर्क हैं। अच्छा, अगला सवाल है, ऐप के माध्यम से आप पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं लेकिन बिल खरीदारी के रूप में कोई भुगतान नहीं कर सकते हैं। क्या होगा? ऐप के माध्यम से आप पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं लेकिन बिल खरीदारी के लिए कोई पेमेंट वगैरह नहीं कर सकते हैं, भुगतान नहीं कर सकते हैं। तो क्या होगा इसमें करेक्ट आंसर? ऑप्शन पहला हो जाएगा आपका भीम, ऑप्शन फर्स्ट आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल है, निम्न में सबसे तेज स्मृति क्या है? सबसे फास्ट स्मृति, सबसे फास्ट मेमोरी कौन सी है? तो सबसे तेज की बात की जाए तो यहाँ पे कैसे मेमोरी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट है, कैसे मेमोरी सबसे फास्ट मेमोरी है। ठीक है, और आज की क्लास में 25 प्रश्नों को शामिल किया गया था। ओके, और बहुत जल्द हम आप सबके एक मैराथन भी कराने वाले हैं, तो आप तैयार रहना मैराथन के लिए। जैसा हमने कहा था बहुत जल्द आपकी मैराथन भी होने वाली है। और जो एक टेस्ट हमने बताया था 20 तारीख को, वो टेस्ट भी हम आपका कराएंगे। इसके लिए आपको हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है, triple C wifi study mobile application Google play store पे मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ पर ही ये टेस्ट आपका होगा। ओके, और जो क्लास आपका छूटा है उसको अगेन दोबारा देख सकते हैं। बाकी सभी बच्चे टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा, और हमारा WhatsApp पर टेली WhatsApp पे भी हमने चैनल बना दिया हुआ है, तो आप WhatsApp पर चैनल से भी जुड़ जाइएगा। लिंक लेने के लिए आप यहाँ nine four five double two double nine four three six पर आप हमें WhatsApp करेंगे तो ऑटोमेटिकली एक लिंक आपके पास पहुंचेगा। उस लिंक में आप देखेंगे तो वहां पर WhatsApp चैनल का भी लिंक दिया हुआ है, उस पर क्लिक करके आप WhatsApp चैनल से जुड़ सकते हैं। बहुत सारे बच्चे टेलीग्राम नहीं चलाते हैं तो आप WhatsApp चैनल से भी जुड़ जाएंगे, वहां पर भी जो जानकारियां हैं वो आप सब तक पहुंचती रहेंगी। ठीक है, चलो क्लास यहीं पर समाप्त करते हैं। सर आराम से पढ़ाओ, कोई बात नहीं, कल से आराम से पढ़ाएंगे। थोड़ा सा मुझे बड़ा अर्जेंट काम था ना, इस वजह से मैंने क्लास थोड़ा जल्दी स्टार्ट कर दी, थोड़ा सा फास्ट पढ़ा दिया आपको। तो फिलहाल आज के लिए सेशन यहीं पर समाप्त करते हैं। मिलेंगे कल आपको शाम आठ बजकर तीस मिनट पर, जहां पर एक शानदार क्लास आपके लिए लेकर आने वाले हैं। तो चलिए, thank you, thank you for watching.